दिल्ली में होए दंगों को एक पक्षी कारवाई को लेकर दंगा पीडितों के खिलाफ के इंदर सरकार और दिल्ली पुलिस द्वारा जारी अत्याचार बंदि करने मुसलिम समाज को दिल्ली में पत्रकार वारता नहीं करने देने पर पॉपूलर फ्रेंट ऑफ इंडिया के जलादक्ष इर्शाद एहमद ने उजयन में पत्रकार वारता लेकर सरकार और पुलिस प्रशासन पर आरूप लगाए हैं कि उतर पूरवी दिल्ली दंगों में शामिल होने का आरूप लगा कर कई बेगोनाहों को ग्रफतार किया गया जिनमें से जादेतर मुसलिम समुदा के कारण हुआ जो सीधे केंद्री घ्र मंतराले द्वारा नियंतरित किया जाता है पुपूलर फ्रंट दिल्ली के प्रदेश अद्यक्ष परवेस एहमद और राजसचेव मुहमद इलियास को तब गरफतार किया गया जब पुलिस अत्याचारों के खिलाफ आयोजित लगाए गए हैं मुसलिम यवको पर जारतर केस लगाए गए हैं और उन्हें परिशान करने के लिए हैं मुकदमा दर्श किया गया पुपूलर फ्रेंट आफ इंडिया के अदेक्ष ने कारुन को अपना काम निश्पक्ष रूप से सुनवाई करके नेड़ें देना इसका जो हमारा मेंट पॉइंट था और्गनाईज करने का उसमें यह है कि जो लोगों के उपर जल्म किया गया है उन्हीं के अगेंस्ट कारवाईयां की जा रही है जो कि ठीक नहीं है उसको सही तरीके से फेर इंकौईरी की जाए पहले चीज़ दूसरा चीज़ जो हमारा प्रेस कांफरेंस करने का आज का रीजन है वो यह है कि हमारे और्गनेजिशन को बिला वज़े डीमोनाईस किया जा रहा है बदनाम किया जा रहा है तो यह प्रेस कांफरेंस करने का हमारा मकसद दूसरा यह भी है कि इसके अंदर जो एक्चुल है उसको एक्चुल तरीके स यह मानना है, कि कानून जो काम करेगा, उसके साथ हम लोग हैं. कानूनκो अपना काम करना चाहिए और कानून के अंदर जो कुछ भी ठ्लॉक हो जाएगा, थाबित हो जाएगा, फैसला हो जाएगा, उसको सभी इंडियन सिटिजन को फालो करना है.